नमस्कार मित्रो जीवन दर्पन जोतिस केंद्र में आप सभी का स्वागत है मैं दिवाकर वसिष्ट मित्रो आज हम चर्चा करेंगे कालसरप्यों के बारे में जिन लोग की कुणली में कालसरप्यों है वैसे तो कालसरप्यों बारे प्रकार का माना जाता है लेकि जिसके चोटा सा उपाय करके उस कालसरप्यों के दूस प्रज़नाम से बच सकता है। यह उपाय है तो छोटा सा लेकिन इसका प्रभाव काफी बड़ा है। आपको करना से तरितना होगा कि आप बजार से टेसु के फूल खरीद के लाएं। जैसी इच्छहोः और लाग जाके उन फूलों को गउ मुत्र में बिगा दे। गउ मूत्र में फूलों को भिगाके छाओं में उनको सुखा दे। जब ऐस अच्छी तरह से सूख जानें। उसके बाद उन फूलों का पॉडर बणानें। उनको पीसले। जब भी आप रो जाना इश्णान करें तो उस पॉडर में से थोड़ा सा पॉडर एक चुटकी आधा चमच पॉडर लेके अपने भाने वाली बालटी में पानी पें विला दें और उस से रो जाना इश्णान करें ऐसा करने से कालसर भीयोग का प्रभाव आप लोगों के ऊपर से हटनी लगे जिन भाईयों के बड़ी बड़ी पूजा और अंस्ठान करा के कालसर भीयोग के दोसों को दूर करनी की कुशिश की Gayम है विक अब और को अबश्य करें क्योंकि दोस्तो पूजा पाट कराने के बा से निरंतर अगर आप इस उपाय को करेंगे तो आपको हमेशा काल सर्प्योग से होने वाली परिशानी से आप छूट जाएंगे उपाय छोटा है लिकिस का प्रभाव काफी बड़ा है अगर किसी पर राहू की मादर्शा इत्यादी चल रही है राहू या कि तो किसी पर है कुम्ली में तो अब रोजाना नहने की वाइटी में गव हुत्र मिला करके इश्नान करें तब भी वै राहू से होने वाली परिशान कर भी PositionP Voilà दोसी है का लुफ हा five और ग KNOW झाल झाल